पिछले छह सालों से
जी
एक बार पच्चीस रुपए
जी
एक बार दस रुपए और अब बीस रुपए केवल मात्र बढ़े हैं
जी जी।
तो ये हो गया पैंतीस सर्वेश पचपन और पिछले करीब पौने पांच साल में
जी। जी
तेईस बार मैंने पार्लियामेंट में इस मुद्दे को विभिन्न विभिन्न समय पे उठाता रहा हूं
जी।
और मेरी हमेशा दो चीजों को ध्यान में रखकर
जी
किसान की आय डबल कैसे हो, उसका क्या फॉर्मूला है कि जितनी कॉस्ट आती है डेढ़ गुना करके उसका रेट दे दो, उस पे भी पार्लियामेंट में मुद्दा ये उठाया है और किसान के घर में किसान के परिवार के लोगों की अगर नौकरी की तरह तनख्वाह जोड़ें, जोतने का खर्चा जोड़ें और उसको नलाई का खर्चा जोड़ें, बुआई का खर्चा जोड़ें, फिर नलाई का खर्चा जोड़ें, बुआई से पहले जुताई का खर्चा जोड़ें और तमाम चीजें बिजली का बिल जोड़ें, तो ये जो है बिल्कुल एक पैसा भी बचता नहीं है नेक्स्ट, मैंने एक बार स्टैब्लिश किया था ऑनरेबल स्पीकर के कहने पे, आप बताओ मलूक नागर जी कैसे बढ़े जैसे ही मैं खड़ा हुआ बोलने पे कहने लगे गन्ना गन्ना गन्ना।
जी। जी जी। जी।
कल संदीप चौधरी के मैंने शो पे भी कहा, मैंने नीचे हाथ करके बोला, मैंने कहा अभी तो मैं गांडा भी कहूंगा, रुक जाओ
जी।
और फिर मैंने स्टैब्लिश किया था कि छह साल में सरकार के द्वारा अधिकृत बढ़ी गई महंगाई
जी
जिसको सरकार जारी करती है कि इस बार आठ पॉइंट सात परसेंट महंगाई बढ़ी, इस बार नौ पॉइंट छह बढ़ी, इस बार पांच पॉइंट चार बढ़ी, इस बार इस बार ग्यारह पॉइंट तीन बढ़ी। तो छह सालों में बढ़ी हुई महंगाई करीब करीब अस्सी परसेंट बढ़ जाती है
जी।
तो जो तीन सौ रेट था तो उसके हिसाब से इस पे तो चालीस होना चाहिए अस्सी परसेंट और उस हिसाब से पांच सौ सरकार की बढ़ी हुई महंगाई के हिसाब से होना चाहिए था जब किसान बराबर पे आता
जी। जी।
और मैंने हमेशा साढ़े पांच सौ रुपए की रेट मांग की की है इसलिए मैं घोर निंदा करता हूं, खिलाफ बोलता हूं इस केवल मात्र बीस रुपए बढ़े हुए रेट पर।
जी।
और मैं मांग करता हूं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोगों को राहत देने के लिए, देश के सब गन्ना किसानों को राहत देने के लिए ये कम से कम साढ़े पांच सौ रुपए रेट होना चाहिए
जी।
Now, Mister Baliyan, now I am ready to face any question. Yep, now you please, you can proceed.
नहीं, इस बार मान लो दो हज़ार चौबीस का चुनाव सामने है, किसान भी उम्मीद कर रहे थे कि भाई सरकार बड़ी राहत देगी, खासतौर पर चूंकि हरियाणा में भी इससे ज्यादा गन्ने का भाव है और सरकार भी बीजेपी की है, वो भाव भी यहाँ यूपी के किसान को नहीं मिल पाया।
देखिए, इसमें मैं हल्का सा संशोधन करूंगा बालियान साहब।
जी।
यूपी में भी Ganne Ka Rate ज्यादा है, पंजाब में भी Ganne Ka Rate ज्यादा है, महाराष्ट्र में भी Ganne Ka Rate ज्यादा है। और जब हमारी सरकार थी दो हज़ार पाँच सात से दो हज़ार बारह तक, हमने जब करीब दो सौ रुपये गन्ने के रेट बढ़ाए थे, एक सौ अस्सी रुपये, तो उस आधार पर इन तमाम सरकारों को हमारा दो हज़ार सात से दो हज़ार बारह का टर्नओवर को अनुसरण करते हुए रेट बढ़ाना चाहिए और जो मिनिमम अभी साढ़े पाँच सौ होना चाहिए।
जी, अच्छा एमपी साहब, आप खेती किसानी से जुड़े मुद्दे क्या अब सत्ता के लिए गौण हो गया क्या?
मैंने अभी एक टीवी शो में भी कहा संदीप चौधरी के साथ, आज भी कह रहा हूँ, जितने भी लोग एमपी और एमएलए का चुनाव लड़ते हैं
जी,
उन लोगों को किसानों के मुद्दे पर कोई नहीं उठाता, वो बड़े आदमी बन जाते हैं चुनाव के टाइम पे लोग वोटरों को, जितने भी नेता हैं उनके कुर्ता पकड़ के खींचने चाहिए बोल बोल हमारी बात पार्लियामेंट में उठाएगा तो, तो तुझे वोट देंगे, नहीं वोट दे रहे तो सब लोगों को जो किसान के क्षेत्र से चुनाव जीत के जाते हैं उनको किसानों के मुद्दों की बात उठानी चाहिए, नहीं तो जनता को उनका विरोध करना चाहिए।
जी। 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 तो आपको लगता है कि दो हज़ार चौबीस का चुनाव आ रहा है तो चुनाव पे भी आज के इस फैसले का असर दिखाई देगा?
आ, मुझे तो ऐसा लगता है कि चुनाव के समय बहुत सारी चीजें इकट्ठी होती हैं
जी जी,
जिसमें धर्म भी, जिसमें जाति भी जिसमें माहौल भी, जिसमें देश के मुद्दे भी, धार्मिक भावनाएं भी, तो असर दिखाई देगा या नहीं देगा मुझे ये तो नहीं पता, पर लोगों को जागरूक होना चाहिए कि जो उनके हितों की बात करे तो उसको सपोर्ट करना चाहिए।
जी,
जहां उनके हितों पे चोट पहुंचे वहां जनता को वोट देने से पहले सोचना जरूर चाहिए।